हेलो दोस्तों, तो हॉलीवुड में पिछले वीक क्या हलचल रही और हमारे पॉप कल्चर में क्या नया निकल कर आया, आज की वीडियो में हम उन सब की बातें कर रहे हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं monkey man के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की। तो हाँ, ये फिल्म इंडिया को छोड़कर वर्ल्ड वाइड रिलीज हो चुकी है क्योंकि ये फिल्म यहाँ के सेंसर बोर्ड में फंस गई है, जो करना सेंसर बोर्ड अपना फर्ज समझता है। अब ये फिल्म यहाँ किस हद तक सेंसरशिप करके रिलीज की जाएगी वो तो पता नहीं, लेकिन इसने फॉरेन कंट्रीज में 10 मिलियन से ऊपर की ओपनिंग ली है, जो अच्छी ही कही जाएगी इस तरह की एक्शन फिल्म के लिए। उसके बाद आते हैं Godzilla X Kong the new empire पर। तो ये फिल्म तो रिलीज के बाद से ही रिकॉर्ड बना रही है और अब जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तक इसने ऑलरेडी तीन सौ पैंसठ मिलियन डॉलर का कलेक्शन कर लिया है और जब आप ये वीडियो देखेंगे तो ये कलेक्शन और ऊपर जा चुका होगा। बाकी कोई मेजर मूवी रिलीज नहीं हुई है इस वीक। तो आगे देखिए एक मेजर अपडेट को जो कि fantastic 4 से है, क्योंकि इस मूवी से काफी अपडेट आ चुके हैं। और सबसे पहले तो human torch पर फोकस करते हुए मार्वल स्टूडियो ने ये एक नया पोस्टर ऑफिशियल रिलीज किया है और साथ में स्टूडियो की तरफ से ये पांच नए कॉमिक बुक की लिस्ट भी दी है, जिसमें कि फैंस को यही बोला गया है fantastic 4 की मूवी की प्रिपेयरिंग के लिए, यानी साफ वर्ड्स में कहे कि इस फैमिली और मूवी की नॉलेज के लिए ये पांच कॉमिक बुक जरूर पढ़े। इसके बाद यही इससे मेजर कास्टिंग की भी अपडेट आई है, जहां पर एक्ट्रेस जूलिया गार्नर को कॉमिक बुक से शाल्ला बाल के कैरेक्टर के लिए कास्ट किया गया है, जो कि फीमेल Silver Surfer है। और यही से मार्वल को लेकर फिर से कंट्रोवर्सी शुरू हो गई है और फैंस ने मार्वल को हेट देना शुरू कर दिया है कि एमसीयू अब एमसीयू बन चुका है। अब ये कंट्रोवर्सी कितनी ठीक है ये तो अलग बात है, लेकिन जहां तक हमें पता है ये एक अलग टाइमलाइन की स्टोरी होने वाली है और Silver Surfer का जो मेल वर्जन है वो भी कहीं ना कहीं किसी यूनिवर्स में जरूर है। और Silver Surfer के आने के बाद ये आइडिया लग ही चुका है कि पॉसिबल तौर पर Galactus ही इस मूवी का विलन हो सकता है, जो कि अभी कंफर्म तो नहीं है, लेकिन ये बात कंफर्म है कि इस बार fantastic 4 की इस मूवी में हमें ओरिजिन स्टोरी नहीं दिखाई जाएगी। और जब Silver Surfer दिखाई दे रहा है तो Galactus का भी आना सौ परसेंट बनता ही है। और जो इन लोगों ने कॉमिक बुक रेकमेंड की है उसमें भी Galactus सारी कॉमिक बुक में मेन कैरेक्टर और विलन है, तो इन सब के बाद हम ये कह सकते हैं कि मूवी में Galactus के एज विलन दिखने के चांस काफी ज्यादा है। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है डीसी से, जहां जो supergirl movie आने वाली है उसके डायरेक्टर को लेकर अपडेट है कि स्टूडियो क्रेग गिलेस्पी के साथ डिस्कस कर रहा है supergirl movie को लेकर, और इन्होंने इससे पहले क्रूएला जैसी मूवी बनाई है और इसके सेकंड पार्ट के लिए भी ये फाइनल है। नेक्स्ट अपडेट में डेडलाइन वालों की तरफ से ये कंफर्म किया गया है कि ड्यून का पार्ट थ्री भी आएगा और इस फ्रेंचाइजी को वही एंड कर दिया जाएगा। तो फैंस तो अभी से एक्साइटेड है इसके थर्ड पार्ट के लिए, और जिन लोगों ने इसके सेकंड पार्ट को नहीं देखा तो ये जल्दी ही अब ओटीटी पर आने वाली है, जहां इसे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट में एक मूवी आ रही है the bride नाम की, जिसकी स्टोरी फ्रैंकनस्टाइन वाली होने वाली है, जहां सबसे पहले तो एक्ट्रेस जेसी बकली का लुक आया है जो कि फ्रैंकनस्टाइन की ब्राइड होगी, और साथ ही सबसे मेजर कैरेक्टर का लुक भी आया है जो कि क्रिश्चियन बेल होने वाले हैं, और इस लुक में क्रिश्चियन बेल काफी अमेजिंग लग रहे हैं। Then animated movie Moana का सीक्वल आने वाला है और इसके सीक्वल का फर्स्ट लुक रिवील कर दिया गया है, जो कि इसी साल 27 नवंबर को रिलीज की जाएगी।
आगे अपडेट में देखें तो Kingdom of the Planet of the Apes आने वाली है, जिसके लिए फैंस काफी एक्साइटेड है। और अब इस मूवी को लेकर ये रिवील किया गया है कि इस पूरी मूवी को रियल लोकेशन पर ही शूट किया गया है, ना कि सेट पर। मतलब कि जो भी स्क्रीन पर आपको दिख रहा है वो सब रियल है और पूरी फिल्म में सिर्फ एक ब्लू स्क्रीन का सेट था। तो ये बात सच में काफी अमेजिंग है, क्योंकि ये फ्रेंचाइजी अपने रियल वीएफएक्स के लिए तो पहले से जानी जाती है और अब इस मूवी के साथ ये एक्सपेरिमेंट करके मेकर्स ने एक नया बेंचमार्क सेट किया है। नेक्स्ट अपडेट कनेक्ट है स्पाइडरमैन से रिलेटेड, जहां सबसे पहले आते हैं mademweb पर, जिसमें कि इसके दो नए कॉन्सेप्ट आर्ट रिलीज किए गए हैं, जिसमें कि इस आर्ट में आप mademweb के एजीकियल सिम्स को टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन से लड़ता हुआ देख सकते हैं। और अब यही बताया गया है कि mademweb में स्पाइडरमैन भी होने वाला था, लेकिन हाँ, केविन फाइगी ने हमेशा की तरह अपनी टांग बीच में की और ऐसा नहीं होने दिया, जिससे स्टूडियो को पूरी मूवी की स्टोरी और स्क्रिप्ट ही चेंज करनी पड़ी और फिर रिजल्ट क्या निकला वो आपके सामने है। लेकिन यहाँ स्पाइडरमैन अकेला इस मूवी को उठा नहीं पाता, क्योंकि जिस तरह की एक्टिंग और परफॉर्मेंस mademweb में थे उससे अच्छा ही हुआ कि स्पाइडरमैन का कैमियो यहाँ नहीं दिखा। नेक्स्ट अपडेट है spiderman 4 से रिलेटेड, जिसमें कि रूमर थी कि सैम राइमी spiderman 4 बना रहे हैं टोबी मैगवायर के साथ, जिस पर अब उन्होंने ये कहा है कि उन्हें नहीं पता कि spiderman 4 बन रही है, क्योंकि स्टूडियो ऐसा कोई प्लान लेकर उनके पास नहीं आया है। साथ में उनसे पूछा गया कि वो मार्वल के किस प्रोजेक्ट को डायरेक्ट करना चाहेंगे, तो उन्होंने कहा कि वो अवेंजर्स सीक्रेट वॉर डायरेक्ट करने में इंटरेस्टेड है, लेकिन मार्वल वालों ने उनसे इस बारे में ऐसा कुछ नहीं पूछा है। और लास्ट अपडेट में बात करें डेयरडेविल से रिलेटेड, तो डेयरडेविल बॉर्न अगेन की सीरीज की शूटिंग पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है और इसे देख के आप चैन की सांस ले सकते हो कि हाँ, ये आर रेटेड सीरीज होने वाली है। इसके बिहाइंड द सीन भी कुछ टाइम पहले लीक हुए थे, जहां आप सेट से डेयरडेविल और पनिशर को साथ में देख सकते हैं। बाकी आपको क्या लगता है, डेयरडेविल बॉर्न अगेन नेटफ्लिक्स वाले वर्जन के बराबर रहेगी या नहीं, मुझे comment बॉक्स में आकर लिखना। तो ये थी कुछ weekly update जिन्हें जानना आपके लिए बनता था। तो इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही बॉलीवुड अपडेट वीडियो आप तक आते रहे उसके लिए Cinema and Popcorn को subscribe जरूर करें। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में, टिल then bye.